हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को priya'r kitchen में बहुत बहुत स्वागत है। आज देखिए मैं लेकर आई हूँ ये Homemade butter का रेसिपी। ये जो बटर है हमने जो घर में ही बनाया है। घर में जो नॉर्मल दूध मतलब हरा आता है तो उसी में जो मलाई निकलता है उसी मलाई को स्टोर करके हमने जो है ये बटर को बनाया है। तो देख के लग रहा है ना एकदम मार्केट जैसा है। एक बार अगर ये बटर को यूज़ करेंगे तो मार्केट से जो बटर लेकर आते हैं वो बटर को यूज़ करना भूल जाएँगे, क्योंकि ये जो Homemade butter है बहुत ही मतलब प्योर एंड फ्रेश होता है। होममेड तो मतलब घर का बना हुआ चीज़ तो अच्छा होता ही है। तो चलिए देखते हैं ये बटर को हमने घर में कैसे बनाया है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे हमने मलाई लेकर आई हूँ। ये जो है मेरे एक हफ्ते से मलाई को हमने स्टोर करके रखे थे। तो मलाई को जो है हमने डीप फ्रीजर में स्टोर करके रखती हूँ, तो इससे जो है मलाई ख़राब भी नहीं होता है। ऐसे नॉर्मल फ्रिज में जो स्टोर करके रखने से जो है क्या होता है, एक स्मेल आना स्टार्ट हो जाता है। तो आप आप भी जब भी इसे स्टोर कीजिए तो डीप फ्रीजर में स्टोर कीजिए। तो ये जो है एक हफ्ते का मलाई है, तो इसे मैं मतलब एक मतलब एक दिन पहले जो है नॉर्मल फ्रिज में रख दिए थे। तो इससे जो है मैं बटर बनाऊंगी। आप चाहे तो मिक्सर ग्राइंडर में भी कर सकते हैं, लेकिन मैं हाथ से ही बना लूँगी क्योंकि ये बहुत आसानी से बन जाता है। तो ये देख सकते हैं हाथ से जो है थोड़ा सा ही चलाने के बाद इसमें से जो है बटर मतलब जो मक्खन होता है वो निकलना स्टार्ट हो जाता है। तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो अभी जो है मैं हाथ से कर रही हूँ, हाथ से क्योंकि बहुत आसानी से हो जाता है। तो देख सकते हैं इसमें से जो है दूध अलग होना स्टार्ट हो गया है। तो हमारा जो है बटर मतलब बन जा, बन गया है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा और जल्दी से हो भी गया है। तो देख सकते हैं इसमें से दूध अलग हो गया है। तो चलिए ये तो बन गया है, इसको अभी रखते हैं और इसमें अभी मैं पानी डाल दूंगी। तो आप इसमें मतलब ठंडा पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी तो मतलब बरसात के मौसम है, मौसम जो है ठंडा ठंडा है, तो अभी जो है मैं नॉर्मल पानी इस्तेमाल कर रही हूँ। आप गर्मी के टाइम में करेंगे तो इसमें जो फ्रिज में रख दीजिए, नॉर्मल ठंडा पानी होता है तो वही ठंडा पानी इसमें इस्तेमाल कीजिए। तो ठंडा पानी इस्तेमाल करने से क्या होता है, ये मतलब मेल्ट नहीं होगा। तो अभी तो मौसम ठीक है तो इसीलिए मैं नॉर्मल पानी इस्तेमाल किया है इसमें। तो इससे जो है देख सकते हैं अभी मैं इस ऐसे ही करके जो है मक्खन को निकाल लूँगी। तो देख सकते हैं कितना आसानी से निकल जा रहा है। और ये जो मलाई है हमारा मतलब गाय का दूध का है, तो इसीलिए थोड़ा सा पीला पीला लग रहा है। और मार्केट से भी जो मतलब बटर हम लेकर आते हैं थोड़ा सा पीला पीला होता ही है। तो ये गाय का दूध है तो इसीलिए पीला है। तो इसे तो मैं एक बार धो लिए हूँ, तो धोने के बाद फिर से मैं दोबारा धो रही हूँ। इसको तब तक धोना है जब तक ना इसमें से जो सफ़ेद पानी निकल रहा है, सफ़ेद पानी निकलना बंद हो जाए, एकदम नॉर्मल जो मतलब अच्छा पानी दिखने लगे। तो चलिए ऐसे ही करके जो है मैं ये मलाई को दो तीन बार साफ पानी से धो लूँगी। तो चलिए धो लेते हैं, फिर उसके बाद आप लोगों को दिखाते हैं।
तो इधर जो है हमने मलाई को अच्छे से तीन चार बार साफ पानी से धो लिया है। तो ये जो मलाई है बटर बनने के लिए एकदम रेडी है। तो इसमें मैं हाफ चम्मच के करीब नमक ऐड करूँगी, क्योंकि market से जो बटर लेकर आते हैं वो थोड़ा सा मतलब नमकीन होता है, तो इसीलिए इसमें मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो नहीं भी कर सकते हैं। नमक ऐड करके इसको मिक्स कर लिया है। तो ये मैं जो है इस तरह से मेरा एक मतलब बेटा का मतलब टिफ़िन बॉक्स है, तो इसमें मैं स्टोर करूँगी। तो उसके लिए देखिए इसमें मैं डाल देती हूँ। इसमें डाल करने से क्या होता है, मतलब शेप जो है बहुत अच्छे से आ जाता है, चौकन शेप हो जाएगा। तो इसको मैं इसमें डाल दिए हैं, मलाई को डाल के इसको जो है थोड़ा सा डैप कर दिया ताकि जो है एक मतलब एक सा आकार आ जाए। तो चलिए इसमें जो है हमने सबको भर दिया है। भर के इसमें ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगा के इसको हम फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। अभी तो मौसम ठंडा ठंडा है, आधा घंटा में जो है ये सेट हो जाएगा। तो मैं इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दूँगी। तो चलिए एक घंटे बाद आप लोगों को दिखाते हैं। तो इधर देखिए एक घंटा हो गया है, हमारा बटर भी सेट हो गया है। तो इसको जो है हम फ्रिज से निकाल के लेकर आ गई हूँ। तो देख सकते हैं कैसा है, एकदम अच्छा लग रहा है। थोड़ा सा येलो येलो कलर है ये, क्योंकि गाय का मतलब दूध से है ना, तो इसीलिए थोड़ा सा येलो है। आप अगर भैंस का दूध का बनाएंगे तो तो सफ़ेद होता है, तो उसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर मतलब मिक्स कर देने से ही जो है इस टाइप से येलो कलर आ जाता है। तो देख सकते हैं हमने जो है बहुत आसानी से उसमें से निकाल भी लिए हैं। तो देखिए कितना अच्छा बटर बन के एकदम रेडी है, एकदम होममेड प्योर फ्रेश बटर है। तो ये जो है खाने में बहुत ही टेस्टी है और बहुत हेल्दी भी है। तो चलिए देखते हैं, ये देखिए डब्बा से भी जो है बहुत आसानी से निकल के आ गया है, देख सकते हैं। तो ये मेरा आइडिया आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। और मेरे चैनल में नए हैं तो रेड कलर का बटन को प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए फिर मिलते हैं अगला कोई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and thank you.